हाय एवरीवन, मैं हूँ उष्मा और आज की जो रिक्रूटमेंट है वो दो बड़ी रिनाउंड कंपनी की तरफ से है। पहली तो genpact और दूसरी FLEXSIN, दोनों ही जानी मानी कंपनीज हैं। जो FLEXSIN की अगर मैं बात करूँ तो क्रिएटिव कॉपीराइटर की जॉब रोल के लिए हायरिंग किया जा रहा है। genpact की तरफ से associate एएमएस रोल के लिए हायरिंग की जा रही है। सैलरी दोनों में मेंशन नहीं है, लेकिन जो एक एस्टिमेटेड सैलरी है वो genpact में associate एएमएस की जो सैलरी है वो approximately thirteen eleven point three L P A तक रहती है। और अगर हम कॉपीराइटर की बात करें तो वो नियर अबाउट थर्टी सेवन से thirty eight thousand per month, जो approximately four point five L P A तक रहेगी। फ्रेशर्स, एक्सपीरियंस्ड ग्रेजुएट सभी एलिजिबल हैं, तो एंड तक हमारे साथ बने रहिएगा। और अगर आप चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको डेली बेसिस पे दो WORK FROMHOME की अपडेट्स Essential Jobs की तरफ से मिलते रहें। इवन आप अप्लाई तो कर सकेंगे। तो पहले हम बात कर लेते हैं genpact की, और genpact को कौन नहीं जानता। फिर भी मैं बताना चाहूँगी एक बार कंपनी की प्रोफाइल, क्योंकि जो लोग नए हैं उन्हें उन्हें जानना बहुत ज़रूरी है कि वो किस कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं। तो बेसिकली ये एक अमेरिकन बेस्ड कंपनी है जो फाइनेंस और अकाउंटिंग की फील्ड पे वर्क करती है, और तो और supply chain procurement, service insurance, IT infrastructure management में भी इंडल्ज है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कंपनी की प्रोफाइल आपको दे दी गई है, वहाँ जाके एक बार चेक ज़रूर करिएगा इंटरव्यू से पहले। और अगर मैं बात करूँ जॉब रोल की तो वो associate एमएस की जॉब रोल है, बेसिकली एसोसिएशन मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर, ये क्लाउड बेस्ड टेक्नोलॉजी है, तो इसके लिए जो है वो ट्रेनिंग ज़रूर दी जाएगी, लेकिन उसके लिए कुछ प्रायर स्किल्स की रिक्वायरमेंट इन्होंने रखी है, जैसे आपको Excel बहुत अच्छे से आना चाहिए, रिटर्न और वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए English में, सिर्फ ग्रेजुएशन। अगर हम एकेडमिक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो सिर्फ ग्रेजुएशन है किसी भी डिसिप्लिन में तो इस जॉब रोल के लिए एलिजिबल हो। Experience and understanding of after market service supply chain will be desired. अगर आपको सप्लाई चेन या मार्केट सर्विस या मार्केट नॉलेज के बारे में थोड़ा बहुत अगर इसके बारे में आपको पता है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो कोई भी प्रायर Experience की रिक्वायरमेंट इसमें नहीं है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। प्रीवियस अगर आपने कभी काम किया हो सिमिलर इंडस्ट्री में, बेसिकली जो सेल्स इंडस्ट्री या मार्केटिंग सेक्टर में अगर आपने कभी काम किया हो तो अच्छी बात है। और WORK FROMHOME तो दिया जा रहा है, दोनों ही जॉब WORK FROMHOME ही है। और अगर जॉब डिस्क्रिप्शन की बात करें तो फाइव डेज़ वर्किंग होगा, सुबह आठ बजे से शाम फाइव पी एम तक, तो अच्छी टाइमिंग है, तो इसके लिए अप्लाई ज़रूर करिएगा। अब मैं बात कर लेती हूँ कि इसमें जो है वो आप अप्लाई कैसे कर सकते हो। उससे पहले customer care responsibilities for the designated business और ability to interact with the field personnel, ये कुछ बातें हैं जो इन्होंने मेंशन की थी। बेसिकली जो काम की बातें थी वो मैंने आपको बता दिया गया है कि एक एकेडमिक qualification के लिए क्या क्राइटेरिया होना चाहिए और जो स्किल्स है वो क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। बेसिकली Excel जो स्किल्स है वो रिक्वायर्ड है। साथ ही साथ अगर आपको Oracle से थोड़ा बहुत नॉलेज है तो वेल एंड गुड, प्रायोरिटी आपको ज़रूर दी जाएगी। उसके बाद अगर मैं बताऊँ आपको किस तरह इसमें अप्लाई करना है, तो जो जॉब एप्लीकेंट हैं, जब भी आप इसमें आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक तो मिल जाएगी, आप जैसे उस लिंक को क्लिक करेंगे तो एक जॉब एप्लीकेंट प्राइवेसी नोट आएगा। इसमें आपको I accept click करना है। उसमें आपको यूज़र नेम पासवर्ड दो ऑप्शंस मिलेंगे, यूज़र नेम पासवर्ड का या फिर sign in with a Google. तो अगर आप गूगल से साइन इन करना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो आप अपना जो आईडी पासवर्ड है वो यहाँ पे बना सकते हैं, यूज़र नेम और पासवर्ड। उसके बाद उसमें चार ऐसे सेक्शंस होंगे, जब आप इसको लॉग इन कर लेंगे तो चार अलग अलग सेक्शंस आएंगे। पहला तो क्रिएट योर प्रोफाइल, अपनी प्रोफाइल बनानी होगी जिसमें बेसिक डिटेल्स पूछी जाएंगी, पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो एकेडमिक qualifications इंक्लूड है, जनरल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, कुछ एनालिटिकल बेस्ड जो क्वेश्चंस है वो इसमें पूछे जाएंगे जो बहुत कॉमन है। उसके बाद रिव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन आपको दिया जाएगा। तो ये तीन सेक्शंस फिल करने के बाद आपको रिव्यू एंड सबमिट का ऑप्शन आएगा, वहाँ क्लिक करेंगे, आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो फिल हो जाएगा। इसके अलावा भी बहुत सारी जो हायरिंग की जा रही है तो उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ जाके भी एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा। तो ये एप्लीकेशन की बात हुई। कोई भी क्वेरी के लिए कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, कनेक्ट हो सकते हैं contact.essentialjobs@gmail.com पर। हम आपकी बिल्कुल मदद करेंगे अगर किसी प्रकार की क्वेरी है आपको एप्लीकेशन से या फिर लिंक से रिलेटेड। दूसरी जो जॉब रोल है वो FLEXSIN के लिए है और FLEXSIN भी बहुत ज़्यादा रेनाउंड कंपनी है और इसमें जो जॉब रोल है वो क्रिएटिव कॉपीराइटर की जॉब रोल है। और जो थोड़ी बहुत मैं आपको कंपनी के बारे में बताना चाहूँगी, FLEXSIN जो है वो एक कस्टम सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी है, कंसल्टेंसी भी प्रोवाइड करती है, आईटी आउटसोर्सिंग भी देती है और प्रोडक्ट डेवलपमेंट में भी इंडल्ज है, टेक्नोलॉजी कंसल्टेंसी देती है। तो इसमें इनकी एक्सपर्टीज़ है, तो आप भरोसा कर सकते हैं, अप्लाई भी करना है। जॉब रोल जो है वो क्रिएटिव कॉपीराइटर का है। तो जो क्रिएटिव कॉपीराइटर का जॉब रोल होता है बेसिकली कंटेंट राइटर की तरह होता है, लेकिन कंटेंट राइटर नहीं होता है। तो कुछ टूल्स होते हैं उनमें आपको वर्क करना होगा, कॉपी इस तरह से करना होगा कि जो प्लेजियरिज्म है वो ना हो। तो आप जानते होंगे क्रिएटिव कॉपीराइटर की बात। अभी मैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करती हूँ। किसी प्रकार की कोई स्किल्स नहीं है तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। आप सोच रहे होंगे कि कंटेंट राइटर जैसा कोई जॉब रोल है तो बहुत सारी हाई फाई स्किल्स चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। कॉपी राइटर का काम ईजिली सिखाया जा सकता है। ट्रेनिंग जो है इसमें पेड होंगी, work from home अपॉर्चुनिटी है। अगर आपका ग्रेजुएशन बीए एमए English में है, वेल एंड गुड। freshers हैं किसी भी डिसिप्लिन से अगर आपका ग्रेजुएशन है तो भी इस जॉब रोल के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हो। एक्सपीरियंस मैक्सिमम वन ईयर का कंसीडर किया जा रहा है, छः महीने का होगा तो भी जो है वो मिनिमम छः महीने का रिक्वायर्ड है।
और इसमें कुछ एक्स्ट्रा स्किल्स की भी बात की गई है। अगर आपको बीएससी एनिमेशन आपने किया हो या मल्टीमीडिया या इसी तरह की कोई रिलेटेड फील्ड से किया हो तो इसमें प्रायोरिटी ज़रूर दी जाएगी। साथ ही साथ possessing exceptional written English communication skills, अच्छी कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। कॉपी करके, कॉपी राइटर का काम होता है बेसिकली कॉपी करके लिखना, लेकिन फिर भी उसे एक एक्सेप्शनल, एक क्रिएटिव तरीके से लिखना, तो इसीलिए इन्होंने मेंशन किया है कि जो रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए। साथ ही साथ detail oriented and customer focused with multitasking and organisation skills. तो ये तो कुछ एक्स्ट्रा स्किल्स की हो गई बात हो गई, लेकिन जो मेन स्किल्स है जिसके जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं वो दो ही तीन स्किल्स हैं। सबसे पहली बात तो किसी भी डिसिप्लिन में ग्रेजुएट हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो, कोई भी स्किल्स नहीं है तो भी इसमें अप्लाई कर सकते हो। अगर ग्रेजुएशन है B A M A in English में तो अच्छी बात है, या एनिमेशन मल्टीमीडिया में है तो भी बहुत अच्छी बात है। तो ये WORK FROM HOME जॉब है। इसकी सैलरी इन्होंने डिस्क्लोज, डिस्क्लोज नहीं की थी, हो सकता है पास्ट, पास्ट जो भी आपका प्रायर एक्सपीरियंस रहा हो उसके बेसिस पे आपको सैलरी जो है वो दी जाएगी। जो एक एवरेज सैलरी जो गूगल से सर्च की गई है मैं आपको वो बता रही हूँ, प्लस माइनस हो सकती है thirty seven to thirty eight thousand per month, और जो अप्रॉक्सीमेटली four point five L P A तक है। इंटरव्यू के टाइम पे आपको एच आर जो है सैलरी पैकेज और हर चीज़ आपको डिटेल में बता देंगी। सबसे पहला जो प्रायर स्टेप होता है वो तो अपने रेज्यूमे को मॉडिफाई करिएगा। दोनों के लिए अलग-अलग रेज्यूमे होगा और दोनों jobs के लिए अगर आप एलिजिबल हो तो आ, आप अलग-अलग तरीके से मॉडिफाई करिएगा। और अगर आप ने एलिजिबल किसी कारणवश नहीं है किसी भी एक जॉब में, ऑब्वियसली एक जॉब में होंगे जो ये कॉपी राइटर वाली है, तो नेक्स्ट जॉब जो है वो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं ताकि वो इसमें अप्लाई कर सकें। तो this is all about today's video. कोई भी क्वेरी के लिए आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं contact dot essential jobs at the rate Gmail dot com पर। दोनों जॉब के लिए आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है वो लिंक दे दी गई है, वहाँ जाके आप अप्लाई करिए। और अप्लाई एप्लीकेशन से पहले एक बार डेट्स ज़रूर चेक कर लीजिएगा, बिकॉज़ ये jobs जो हैं कब आती हैं कब चली जाती हैं नहीं पता चलता। लेकिन genpact की तो आप अप्लाई करना है। ये वाली जो जॉब है जो FLEXSIN में कॉपी क्रिएटर कॉपी राइटर की जॉब रोल है, उसके लिए भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। इसके लिए एक बार डेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा, क्योंकि genpact वाली जॉब है वो डायरेक्ट कंपनी की तरफ से आई है तो अभी कुछ दिन रहेगी। तब तक दोस्तों के साथ शेयर करिए, वो भी इसमें अप्लाई कर सकें। Thank you so much for watching this video and I wish you all the very best with your job applications. Bye bye.